हे गाइज वेलकम बैक टो आर चैनल सान ओटो दोस्तो आने वाले जून और जुलाई महिने में इंडियन मार्केट में बहुत सी बाइक्स लॉंच होने वाली है जिनका कंफर्मिशन खुद कंपनियों ने किया है तो आज के इस वीडियो में हम इनी सब बाइकों की कुछ के लिए कोई न्यू बाइक लेने की सोच रहे हैं तो ये फीडियो आपके लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होने वाला है आप इसे बिना स्केप की अंतक जरूर देखिए लिस्ट में सबसे पहले है हीरो मोटो कॉप और हार्ले डेविर्शन की फॉर्स्ट रेट्रो लुकिं लेकिन कोस्ट के चलते लिकूइद कूलिंग सिस्टीम की जगा यहां एर कूलिंग सिस्टेम का यूज किया जा रहा है बाइक की स्टाइलिंग काफी हद तक हाले डेविर्शन के ही और सीरीस से इंस्पार रहने बारी है जिसमें राउंड सेप एलीडी हेड़ लाइट होग बीच में horizontal LED DRLs होंगे, circular turn indicators, multi-spook alloy wheels दे से काफ़े साड़े elements का इस्तिमाल किया जा रहा है। बाइक में suspension का काम करने के लिए फ्रंट की तरप USD front fork और rear में gas charging sock absorbers का इस्तिमाल किया जा रहा है। सेफ्टी सेटप के तौर पे बोथ एंड पर disc brakes के साथ standard dual channel ABS होगी और बाइक में meter console आपको circular shape में fully digital ही दिया जाएगा, जिसमें Bluetooth connectivity के साथ-साथ navigation की option भी होने वाला है। लिस्ट में next है hero का ही एक और model next generation charisma ZMR जिसे अब पहले से और भी जादा भैतर features, performance और sportier look के साथ relaunch किया जाने वाला है। Hero अपने new charisma ZMR में एक बिल्कुल ही new platform का इस्तमाल करने वाली है, जिसमें front के तरफ suspension duties करने के लिए telescopic front fog का इस्तमाल किया जाएगा, बोथ इन पर disc brakes होंगे, full ellery lightings की unit होगी, साथ में एक fully digital Bluetooth connected meter console भी दिया जाएगा, जिसमें turn by turn navigation जैसे advanced features होने वाले हैं। बाकि आपको इस bike में भैतर performance देने के लिए एक all new 210cc की liquid cooling system बाले engine का यूज़ किया जा रहा है, जो लगफ़क 25 piece के आसपास power produce करने में शक्षम होगी, 6-speed gearbox के साथ। हाला कि bike के overall look में जादा कुछ changes नहीं किये जाएंगे। कुछ design elements तो पुराने model से ही लिया गया है। जैसे bike का सार panels, sporty graphics और comfortable riding stands. सो दोस्तो, hero अपने new charisma ZDMR को प्रोबबली जुलाई में ही लाँच कर देगी, लगभग 1.60 लाग के एक शोरूम price range के around. लिस्ट में next bike है Bajaj और Trump की upcoming first retro scrambler model, जिसे 27 जुलाई को launch किया जाएगा। बात करें इसके look की, तो बाखी retro bikeों के जैसा ही इसमें भी वही कुछ common retro elements मौजूद होंगे। जैसे round headlight, round rear view mirror, round indicators, etc. लेकिन इस सभी आपको LED में offer किये जाएंगे। बाइक को एक premium look देने के लिए front की तरब upside down front fox का इस्तेमाल किया गया है। रेर में monosock suspension setup होगा, 19 और 17 inches के wheels होगे और safety setup के तौर पे both end पर disc brakes के साथ dual channel ABS भी देखने को मिलने वाली है। बाइक में meter console आपको retro look से थोड़ा अलग circular shape में semi digital offer किया जाएगा। जिसमें Bluetooth connectivity के साथ साथ कुछ advanced features भी देखने को मिलने वाला है। बाइक में power produce करने के लिए एक 350cc की single cylinder engine का use किया जाएगा। जिसके exact power figure तो अभी तक clear नहीं है। बटे बाइक launch के बाद Royal Infil की Hunter 350 के साथ complete करने वाली है पावर के मामले में। लेकिन इसका price आपको थोड़ा high देखने को मिलने वाला है। लगवग 3 lakh के around। लिस्ट की next model है Royal Infil की Himalayan 450 जो Royal Infil के 450 line-up की first model होने वाली है। Basically company इस बाइक को एक बहुती premium machine बनाना चाहती है। जिसके लिए company ने एक all new liquid cooling system के साथ 450cc engine को तयार किया है। जो maximum 35 bhp तक की power और 40 Nm तक का talk generate करके दे देगी six-speed gearbox के साथ। इस वज़े से बाइक का performance available Himalayan model से बहुती जादा शानदार देखने को मिलने वाला है। बाकि दोस्तों Himalayan 450 के features and mechanical elements भी काफी premium दिये जाएंगे। जैसे और LED lightings की unit, front की तरब premium USD front fork और साथ में एक Bluetooth connected navigation के साथ fully digital circular port बाला meter console। जिसमें bike के सारे major information शो हो जाएंगे। Royal Enfield Himalayan का ये new model अगस्त के एन तक launch होते हुए देखने को मिल जाएगा। जिसका price 250,000 के around देखने को मिलने वाला है।